हेलो एवरिवान, आप सबी का बहुत बहुत स्वागत हैं मेरे चैनल लव स्टोरी डेलर पे और गाइस आप लोगों के साथ मैं अलड़ी वंग्चें स्टोरी शेयर कर चुकी हूँ और आप मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ हमारे Renwen की स्टोरी चले उसे शुरू करते हैं माई परवट स्टूडं को चले उसे शुरू करते हैं जो हमारा वेपन होता है ना चियंक्ष्यान वो हैवन का इंक्विजीशन था यानि के वो बिलकुल त्यावन जो की चूवैनिंग का वेपन था बिल्कुल वैसे ही था दूसरे शब्दों में कहा जाए कि जिस तरह कि उसकी golden willow wines थी बिल्कुल वैसे ही दिखता हुआ heaven, inquisition जैसा patron वाला, design वाला बिल्कुल ये weapon था जिसका नाम था च्यांक्शन जिससे soving nun yearning भी बोला जाता है जो कि willow wine की branch को तोड सकता था to any के expression जोते वो uncertain होते हैं और वो willow wine मोरन को देता है यहाँ पर एक हलकी सी light जलती है उसकी हदेलियों के बीच में और समन करता है heaven का inquisition और जैसे ही वो उसे समन करता है यानि के तियानवन जैसे एक weapon को दोनों के दोनों weapon compare किया जाये तो वो ऐसे लग रहे थे जैसे mirror में खड़ी वी दो image हो कोई भी difference नहीं था और कोई भी expect नहीं करता कि यह ऐसी चीज़ हो जाएगी इवन मोरन को भी नहीं पता था उसे यह believe करने में बहुत मुश्विल हो रही थी कि as a person वो कभी भी नहीं सोचता था कि वो किसी को heaven inquisition के through किसी को भी चोट पचा सकता है उसकी previous life में भी उसने कभी नहीं सोचा था कि जिन चैंग ची उसे इस तरह का identical weapon देगा जो कि चुए चैंग के weapon से बहुत जादा मलता है और वह मनमें सुचता है यार यह क्या चल रहा है everyone उसकी तरफ देख रहे थे को चैन जो की upper gong था वो भी उसकी तरफ देख रहा था वहां एक दम उसके side में खड़ावा वह surprise होते वे कहता है actually यहाँ पर दो wood spirit essence के mortal world में आज की डेट में दो weapon है चुमिंग कहता है इसका क्या मतलब है wood spirit essence तब ही वो कहता है ओ यह इस तरह से है गवाचन गोचंग यहाँ पर बोलता है कि यहाँ पर 25 टाइप के elements होते हैं पूरे के पूरे संसार में जो की हर person की spirit core core attribute दो तरीकी के attribute उन्हें suitable होते हैं immortal world में person जो है बहुत जादा talented होते हैं उनके अंदर एक ही element होता है जैसे की essence होती है इसी भी element की for example goddess ocean जो है उनके पास earth spirit का essence है और normally यहाँ पर जो essence होता है न वो same element होता है और आपका जो weapon होता है न वो उसी से match करता होता है और जिनकी भी wood spirit की essence होती है वो motor world में भी exist करते हैं बहुत साल पहले यहाँ पर best wood spirit जो थी वो weapon यहाँ पर किसी और को नहीं बलकि two winning को मिला था जैसे ही वो कहता है उसका gaze जो है वो यानि कि उसके देखने के जो नजर थी वो two winning पे जा दी है और कहता है जब मैंने पहली बार इस तरह का divine weapon देखा ओर इजिनली यह कहीं न कहीं plan था कि इसे force किया जाएगा और उन दोनों में से एक weapon जो है ऐसे चार weapon है और कोई भी problem नहीं होती जब इसे force का process होता है wood spirit divine weapon actually किसी भी weapon को दो हिस्तों में तोड़ सकता है मैंने कभी नहीं सोच चा था कि heaven की will होगी और मैंने ऐसे दो weapon बना दिये थे जो कि willow brand से ही कहीं न कहीं meal खाते थे और impossible था इन दो weapon का same time पे अलग लग owner के पास होना मुझे अकी नहीं आता कि मैंने ऐसा ही एक weapon जी भाई हुआ आज से कुछ साल पहले ब्रोकेट बॉक्स में डाल कर किसी को दिया था और अब मुझे नहीं पता था कि वो किसके हाथ में जाएगा बट गर्चिंग जो है वो यहाँ पर अपना सिर हिलाता है और continue बोलता है Moran का हाथ जो है वो अभी भी ऐसा लग रहा था जिसस के हाथ से सब कुछ बॉस्ट आउट हो जाएगा क्योंकि उसे अभी इस वेपन की आदत नहीं थी पिछले टाइम पे उसके पास एक और तरीके की तलवार हुआ करती थी और इस वक्त उसके पास विलोवाइन है Moran का दिमाग बहुत जादा मैसी था और बिना सोचे ही वो अपना मुझ खुल के कहता है उफ टाम इट चुएनिंग जो है वो उसे चुप कराना चाता था लेकिन अभी तक बहुत देर हो गई थी गवाचान शिंगोंग और चुएनिंग जो है Moran की तरफ देखते हैं और उन्हें दुख लग रहा होता है क्योंकि Moran को त्यान्वन संभाला नहीं आता था और वो जानते थे उसक जो ओनर था उसने उसे नाम दिया अनफॉर्चनेटली बहुत लेट हो गई थी जब भी आपके हाथ में आपका स्प्रिचल वेपन आता है आपका उन्दर स्पोर्टर से नाम देना होता है और जो भी आपके मुह से पहली चीज निकलेगी वह उस वेपन का नाम बन जाता है और यहाँ पर मॉरन के मुह से निकला था और जिसकी वज़ा से मॉरन मन मैं सुता है ओ शिट यह क्या बोल दिया यहाँ पर शुमेंग शीमे जो की रूल्स को नहीं जाते थे कि यहाँ पर शेन्वू को नाम उनने क्या रख दिया है वो समझ जाते हैं और जब यह सीन उनके के सामने होता है तो जोerd मोगा 60 से पेट पकड़कर हसने लगता है इसकी आंकशे वहराती है और क्यता है तुम ही एसी सोच के साथ निकल सकते हो तुमने अपने weapon का क्या नाम दिया है oh my god master ने 93 नाम दिया था और तुमने अपने weapon का नाम oh damn it रख दिया shit man तुम मतलब unpredictable हो तुम्हें सोचा भी नहीं जा सकता कि तुम ऐसे होगे since moran जो है वो अलड़ी shinwo को obtain कर चुका था shumeng और shee में जो है वो अपने weapon को choose करते हैं यहाँ पर shumeng ने एक long sword और shee में ने एक छोटी सी flute choose की थी अपने लिए दोनों के weapon जो है वो इतने ज़्यादा चम्मकदार नहीं थे और उनका different color भी नहीं था लेकिन यहाँ पर वो उने कही न कहीं लुभा रहे थे वो submit नहीं कर रहे थे उन दोनों की तरफ और यहाँ पर उन लोगे ले matter भी नहीं करता था और इस तरह से वो सुचना भी नहीं चाहते थे वो good mood में थे और रात के वक्त banquet वहाँ पर सजा हुआ था spring night pavilion में गोचिंग शेंग होंग जो है वो अपने साथ mortals को कभी भी नहीं लेकी जाता था लेकिन अब वो जिंचेंग पूल में उन सब को invite करता है कि वो वहाँ पर एक रात रुके और जाने से पहले वहाँ की चीज़ों का लुफत उठाए उसके लिए उसके guest काफे precious थे वो पहली बार एक दूसरे के साथ बैठते हैं टिपसी होते हैं और टोस्ट करते हैं बैंक्विट के बाद गूचिंग शेंगोंग जो है वो ओर्डर करता है सर्वेंट को कि वो उन लोगों के लिए guest room खाली कर रहा है और उन लोगों के लिए रूपने का इंतजाम करवाए और वो यहाँ पर समन करता है विलो वाइन को जो कि वो धियान से देखने लगता है चैंग श्यांग सी विलो वाइन जो थी वो यहाँ पर ब्रांच को तोड़ देती है उसका एक demon नेम था जी पाय हुआ नोटिस करता है कि यहाँ पर ऐसी भी कोई चीज है जो समन करने पर यह सब कर सकती है यहाँ पर उन सबने काफी जादा पी रखी थी और वो मन में सोचते हैं बहुत ही clear thought के साथ उन्हें ऐसा लगता है कि यह बहुत strange है यहाँ पर। जो मोरं की चीज थी वो कहीञ न कहीज राउंग नहीं थी लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि चूअनिंग जो है वो उस बॉक्स को अनलोक कर चुका हो क्योंकि मोरं को लगता था उसका प्रशी में है और चूवेनिंग कैसे उस बोक्स को खुल सकता है वो चूवेनिंग को पसंद नहीं करता था और यहाँ पर उसे ऐसा लगता था कि क्या वो चूवेनिंग को डीपली लव करता है कितना मजाख है ना कितना बड़ा क्योंकि वो थो अपने मास्टर से सबसे ज़्यादा हेट करता है और वो जब अपनी मास्टर की नजर में देखता है उसने कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि चूवेनिंग उल्सो उसकी तरफ देख रहा होगा पीचे से उन दोनों की आगे मिलती है उसके दिल एकदम से कापने लगता है जैसे मानो नचाने कितनी चीज़ों ने उसके दिल पे खात लगा दी हो उसकी दिल की तरफ बहुत सारी चीज़े चुबा दी गई हूँ यह उसके मन में एक अलग सी खटास थी और यहाँ पर वो कुछ जादा नहीं सोचता वो यहाँ पर चुवेनिंग की तरफ दाथ दिखाने लगता है और स्माइल करने लगता है और यह मोमेंट जादा देर नहीं रहता सून उसे रिग्रेट हो रहा था कि वो चुवेनिंग की तरफ इस तरह बेवकुफू की तरह दाथ की दिखा रहा है वो बहुत जादा इरिटेट हो चुका था और यहाँ पर वो शांती जाता था कमफर्ट जाता था और वो यहाँ पर थोड़ी और चीजों को देखने लगता है चुवेनिंग जो की इस वक्त थोड़ा सा आम लोगों से डिफरेंट लग रहा था यहाँ पर वो मोरन की तरफ देखता है और वो उस चीज को देखने लगता है जो मोरन के हाथ में और वो थोड़ी सी दिर के लिए सूचता है और फिर से वो तयानवेन को समन करता है वो मोरन के पास जाता है वो जो चीज उसके हाथ में थी जिसका नाम उसने damn thing रखा था यहाँ पर वो good temper में नहीं लग रही थी और वो यहाँ पर दूसरी powerful wood spirit की body को अप्रोच कर रही थी इतने में यहाँ पर बहुत सारे चमकीले पदार निकलने लगते हैं और time to time वहाँ पर बहुत सारी चमक explode हो रही थी जो कि शूमेंग पर भी आ रही थी यह actually में एक competitive state थी और दूसरी state पर त्यानवें चूवेंग के हाथों में थी जो कि बहुत आदा sense similar लग रही थी उसका aura भी बहुत different था और यहाँ पर उसे पता चलता है कि जो चूवेंग है ना लोंग टाइम से इस समन करता है कंट्रोल करके रखता है और यहाँ पर वह काफी जादा familiar होगी अपने मास्टर के साथ लेकिन उल्टा मोरन की जो विलोवाइन थी वह उसके साथ अभी को प्रेट नहीं कर रही थी वह अपने मास्टर को नहीं जानती थी एक्सप्ट नहीं कर रही थी मोरन को उसे टैकल करना नहीं आ रहा था और अगर आपको अपने हितार होता है जो आपको मिल जाता है उसे टैकल करना उसे संभलन नहीं आता workedne वह और के टाइम पे आपी कि अगेंसन यूस हो सकता है दो जवाइन वैपन है औरिशनली एक जैसी दिखती है एक जैसी ब्रांच के साथ है लेकिन एक अपने मास्टर के बहुत ज़ादा ओबिजेंट है और एक अपने मास्टर की सुनी निर जई है एक में से लाल लाइट निकल रही है एक में से गोल्डन लाइट निकल रही है यह moment वो थोड़ा सा पास आता है secret room के और उसकी आंके जो थी अभी भी मोरन की तरफ देख रही थी वो दीरे से कहता है मोरन मोरन भी कहता है शिजुन तब ही चुवेन ही कहता है अपनी willowen उठाओ और अपनी willowen मेरी तरफ देखो इसे कैसे चलाते है मोरन का दिमाग जो था वो बिलकुल ही मैसी था उसे पता ही नहीं क्या रियाक्ट करूँ वो धीरे से अपनी आईब्रो की तरफ देखता है और एक अजीब से स्माइल करता है शिजुन मजाक मत कीजिए इस वक्त मेरे पर थोड़ा रहम खाईए वो कहता है मैं तुम्हें तीन मूव दूँगा यहाँ पर मोरन कहता है मैंने कभी इस तरह की willowine चूज ही नहीं की और मैंने इसे चलाना भी नहीं जानता तो यहाँ पर master कहता है ठीक है मैं 10 मूव दूँगा तब ही यहाँ पर चूज वेनिंग कहता है कि यह कोई बात ही 10 मूव सही लेकिन मोरन कहता है पर चूज वेनिंग यहाँ पर कुछ भी नहीं बूलता एकदम से वो उसके हाथ में वेव होती है और वो golden line यहाँ पर एकदम से निकलती है more and shock हो जाता है उसे डर लगता है कि heaven inquisition जो है वो बहुत जादा deeply rooted है उसकी bone से कहीं उसे इस damn thing की वज़े से यानि कि जो उसके हाथ में weapon है उसकी वज़े से इन दोनों को problem ना हो जाए उसे चलाना ही नहीं आ रहा था यह wine जिस पर भी लगती है उस इंसान को एक तरह से बहुत जादा गात देती है और यह एकदम wind और snow की तरह ही जाकर चपेड़े मारती है लोगों को तो यहाँ पर उसे ऐसा लग रहा था जैसे मानो दो dragon आपस में लड़ रहे हूँ क्योंकि इनकी शक्ती इतनी जादा powerful थी उसने अभी तक सीखा भी नहीं था अपने spiritual weapon को चलाना चूवेनिंग धीरे से आगे आता है और Moran जो है वो देखता है कि यह person कितना ज़्यादा gifted है उसे यकीन नहीं आना था कि चूवेनिंग यहाँ पर उसके attack को block कर देता है दोनों के दोनों महाँ पर नाजने कितने round लडने लगते है चूवेनिंग यहाँ पर Moran को सिखाना चाता था Moran का response भी outstanding था जबकि ऐसा चूवेनिंग ने expect नहीं किया था कि Moran इतनी जल्दी चीज़ों को control करना सीखेगा heaven inquisition जो है वो एक gold थी और एक damn thing की मतलब red light आ रही थी वो दोनों ही आपस में एक दूसरे से लड़ती हुई काफी खुबसूरत लग रही थी brilliance लग रही थी और finally golden और red light आपस में strangle हो जाती है और उनका match बहुत ही different था वो difficult होता है उन लोगों को separate करना क्योंकि वो एक ही wood spirit से बनी हुई थी चूवैनिंग की आके full admire कर रही थी लेकिन waran जो था वो अब tired हो चुका था लड़ लड़के चूवैनिंग की attack को block कर करके यहाँ पर वो सास जोर-जोर से लेने लगता है और वो अभी भी अपनी opponent की eyes में नहीं देख पा रहा था तब ही चूवैनिंग धीरे से कहता है heaven inquisition वापस आओ यहाँ पर कई ना गई लोगों के चहरे पर बहुत ज़्यादा fierce look था और hard look था विलोवाइन धीरे से आती है और soft हो जाती है वो बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे एक eyes melt होती हो बिल्कुल वैसे ही चूवैनिंग के पास आकर वो धीरे से melt होने लगती है चूवैनिंग के हाथों में मोरन जो है अब खुद को hold नहीं कर बाता और यहाँ पर वो कहता है मैं अब आपके साथ और भी match नहीं करना चाता शिजुन आप अब मुझे भुली कर रहे है चूवैनिंग केता है ठीक है मैंने वैसे भी तुम्हें 10 move दे दी है मोरन जो है धीरे से कहता है यह 10 move enough है मैं आप लोगों के साथ अब दुबारा चाहिए आप मुझे 100 बर सिखा ले जो उसके पास विलो हाई नहीं थी उसे संभालने ही पा रहा था चूवैनिंग के उसने अटाइक अच्छे से रोक तो दिये थे बट जब आपको कोई ची चलानी नहीं आती तो आपको बहुत ही भारी लगता है उसे फर्स टाइंड चलाना यहाँ पर उसे ऐसा लग रहा था कि अजूरा लेक में उसे थोड़े से इलूजन हो रहा है जैसे कि चूवैनिंग धीरे से उसके जो चेहरा है वो स्माइल कर रहा हो और यहाँ पर उसके चेहरे पर एक जेंटल से स्माइल थी उस मुमेंट के लिए वो अपना सिर को खुमाता है और यहाँ पर अपने हाथों को अपनी बैक के पास रखता है यहाँ पर ऐसा लग रहा था ना जाने कितने सारे स्ट्रिंग जो है आपस में दरूदर ट्रीकियों पर चल रहे हो कौन जानता है कि कौन क्या सोच रहा है उस रात मोरन जो है वो गेस्ट रूम में बैठा हुआ था रूम जो है कवर्ड हुआ था बहुत सारी फाइन सॉफ्ट प्योर वाइट कलर की सैंड में और वॉल्स जो थी वो पेंटेड हुई भी थी ब्लू गलर की जैसे वहाँ पर कोई स्पेल कास्ट की गई हो रिफ्लेक्शन जो था वो बिल्कुल वेव की तरह वहाँ पर चल रहा था और विंडो हाफ ओपन थी परल कर्टेन वहाँ पर लगे हुए थे वहाँ पर पहले के टाइम पर बीट्स वाले कर्टेन चलते थे ना कि जैसे हमारे कपड़े के चलते हैं लैंप जो था वो नाइट में जल रहा था बिल्कुल परल की तरह लग रहा था आधी रात में वहाँ पर इंसाइड रूम में जैसे कि मनों सॉफ्ट साटन कपड़े म कोई बंदा बिल्कुल लिपता हो साटन चोती वह बहुत जादा फाइन और सॉफ्ट क्वालिटी की थी वह रहां अराम से अपने बेड़ पे लेटा हुआ था और वह समन करता है अपनी रेड विलोवाइन को उसका हाथ जो है ऐसा लग रहा था जैसे जगड गया हो और वह चेस्ट पे जोर से प्रेस होती है ऐसा लग रहा था जैसे पेंट लाइट जो है वह जगमगा रही हो और यहां पर वह बिल्कुल दीप स्लीप में सो गया था यहां पर उसका मास्टर भी सोय वे थे उसे नहीं पता कि वह कितनी देर तक सोता रहा जैसे वह उटता है फॉर् जारा से आ रही थी उसको अब अपनी रिस्ट में एक अजीज सा पीन हो रहा था वह शौक था यह देखकर कि यहां पर उसकी रिस्ट पे कट लगावा है और जिसम से बलड निकल रहा है और यहां पर वह बलड जो था वो कोकोन की शेप में था वो मन में सोचता है क्या अपनी आँके बहुत जादा खुलता है जैसे वह एकदम उठता है वह खुद को कंप्लीटली अनफैमिलियर डार्क स्टोन रूम में पाता है जैसे उसके पास एक अजीब सी खुश्पु आ रही हो और स्टोन रूम में एक ओल लाइट थी लेक जो थी वहां पे स्क्वीज हो रखी थी वो दीरे से अपनी आँकों को खुलता है यहां पर बड़ी मुश्किल से ही उसे उस नेरो रूम में कुछ दिक रहा था और यहां पर उसे ऐसा लग रहा था जैसे वह कमरा बहुत ही जादा चोटा हो ग्रीनिश ग्रे स्टोन वाल थी वहां पर जो की गीली थी स और वो सारी की सारी अलग सी वीक सी लाइट में अलग सी लग रही थी और मोरन हिरान था दिखते हैं गाईस किया के रिये मोरन अपनी डीप स्लीप में कहां पोच गया है और इसके साथ अब आगे चलके क्या होने वाला है देखेंगे अपने नेक्स्ट एपिसोड में तब तक मेरी चानल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और गाईस दोनों चानल पर मैंने वांक्शन शेयर कर दी हैं मेरी बाकी की बची एफ एफ पी तो आप उने भी जाकर सुन लीजीगा थेंक्यू वेरी मच बबाए